जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव के पहले चरण में आज सात जिलों में 24 सीटों पर मतदान जारी। आज से शुरू हो रही है एनपीएस वात्सल्य योजना। माता पिता अपने पेंशन खातों में निवेश करके बच्चों के भविष्य के लिए कर सकेंगे बचत। केंद्रीय इस्पात मंत्री एच डी कुमार स्वामी ने मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय से की मुलाकात। सेल और एनएमडीसी से जुड़े मुद्दों पर हुई चर्चा। और राजनांदगांव शहर में बीती रात गणपति विसर्जन के मौके पर निकाली गई आकर्षक झांकियाँ, सड़कों पर उमड़ पड़ा जनसैलाब। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूँ अंकित मिश्रा और अब समाचार विस्तार से। जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव के पहले चरण में आज सात जिलों में 24 सीटों पर मतदान जारी है। दोपहर एक बजे तक करीब इकतालीस प्रतिशत मतदान रिकॉर्ड किया गया था। सर्वाधिक मतदान कश्मीर घाटी की शोपियां सीट पर दर्ज की गई है। मतदान कड़ी सुरक्षा के बीच सुबह सात बजे शुरू हुआ है, जो कि शाम छह बजे समाप्त होगा। जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव के पहले चरण में चेनाब घाटी के डोडा, किश्तवाड़ और रामबन जिलों में आज वोट डाले जा रहे हैं। इन जिलों में सात लाख चौदह हजार मतदाता दो सौ उन्नीस उम्मीदवारों के भाग्य का फैसला करेंगे। चेनाब घाटी के अलावा दक्षिण कश्मीर में चार जिलों अनंतनाग, पुलवामा, कुलगाम और शोपियां की 16 विधानसभा सीटों पर भी पहले चरण में मतदान हो रहा है। पहले चरण में कश्मीरी पंडितों को मतदान की सुविधा देने के लिए 24 मतदान केंद्र बनाए गए हैं, जिनमें से जम्मू में 19, उधमपुर का एक और दिल्ली के चार केंद्र शामिल हैं। इस चरण में पैंतीस हजार से अधिक कश्मीरी पंडित अपने मताधिकार का इस्तेमाल करेंगे। गौरतलब है कि जम्मू कश्मीर में एक दशक के बाद विधानसभा चुनाव हो रहे हैं। पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने कहा है कि विकसित तथा सशक्त समाज के लिए सतत विकास की ओर बढ़ने का समय आ चुका है। वे आज गांधीनगर में नवीकरणीय ऊर्जा निवेश सम्मेलन में भारत के नेट जीरो लक्ष्य पर आयोजित सत्र को संबोधित कर रहे थे। श्री यादव ने टिकाऊ आर्थिक विकास हासिल करने के लिए कार्बन उत्सर्जन को कम करने की आवश्यकता पर जोर दिया। उन्होंने जलवायु परिवर्तन की चुनौतियों से निपटने के लिए केंद्र सरकार के प्रयासों के बारे में भी जानकारी दी। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि भारत पेरिस में निर्धारित जलवायु लक्ष्यों को नौ साल पहले ही हासिल करने वाला एकमात्र जी ट्वेंटी देश है।
हमारा देश एक इकोलॉजी और इकोनॉमी को साथ लेकर के आगे बढ़ रहा है। रिन्यूएबल एनर्जी में क्षमताओं को विकसित करने की दृष्टि से, मार्केट को विकसित करने की दृष्टि से और सबसे बड़ी बात है इस क्लीन एनर्जी के माध्यम से आने वाली फ्यूचर जनरेशन जनरेशन को क्लीन एनर्जी उपलब्ध कराने की दृष्टि से बड़ा काम हो रहा है। माननीय मंत्री प्रहलाद जोशी जी भी यहाँ उपस्थित हैं और तीन दिन की इस कॉन्फ्रेंस ने लोगों को एक साथ आना, जुड़ना, विचार करना, प्रदर्शनी के माध्यम से नॉलेज शेयरिंग करना और आगे बढ़ने में बहुत मदद करेगी और ये विकसित भारत के जो प्रधानमंत्री जी का संकल्प है उसको पूरा करने का एक माइलस्टोन साबित होगा।
श्री यादव ने कम कार्बन उत्सर्जन करने वाली तकनीकी को विस्तार देने और नवीकरणीय ऊर्जा को अधिक से अधिक अपनाने तथा हरित यातायात को बढ़ावा देने पर जोर दिया। गौरतलब है कि तीन दिवसीय वैश्विक नवीकरणीय ऊर्जा निवेश सम्मेलन और एक्सपो का आज समापन होगा। केंद्र सरकार ने प्रमुख खाद्य तेल संघों से कहा है कि वे मौजूदा शून्य और साढ़े बारह प्रतिशत सीमा शुल्क पर आयातित तेल का स्टॉक उपलब्ध रहने तक इसके खुदरा दाम न बढ़ाएँ। खाद्य और सार्वजनिक वितरण विभाग के सचिव संजीव चोपड़ा ने कल नई दिल्ली में मूल्य रणनीति के बारे में विभिन्न तेल उत्पादक संघों के प्रतिनिधियों की बैठक की अध्यक्षता की। हाल ही में सरकार ने घरेलू तिलहन उत्पादकों की मदद के लिए विभिन्न खाद्य तेलों के बुनियादी सीमा शुल्क में बढ़ोतरी की थी। 14 सितंबर से खनिज सोयाबीन, पाम और सूरजमुखी के तेलों पर यह शून्य से बढ़ाकर 20 प्रतिशत कर दिया गया था। इससे कच्चे तेलों पर वास्तविक शुल्क साढ़े सत्ताईस प्रतिशत हो गया था। इसके अलावा रिफाइंड पाम, सूरजमुखी और सोयाबीन तेलों पर बुनियादी सीमा शुल्क साढ़े बारह प्रतिशत से बढ़कर साढ़े बत्तीस प्रतिशत कर दिया गया था। इस तरह रिफाइंड तेलों पर वास्तविक शुल्क पैंतीस दशमलव सात पाँच प्रतिशत हो गया है। उपभोक्ता कार्य, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय ने एक वक्तव्य में कहा है कि ये समायोजन घरेलू तिलहन उत्पादों के सहयोग से सरकार के जारी प्रयासों के तहत है। त्योहारों से पहले सरकार के इस निर्देश में यह भी कहा गया है कि कम शुल्क पर आयातित लगभग 30 लाख मीट्रिक टन खाद्य तेलों का भंडार 45 से 50 दिन तक के घरेलू उपभोग के लिए पर्याप्त है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण आज एनपीएस वात्सल्य योजना का शुभारंभ कर रही हैं। इस कार्यक्रम से छत्तीसगढ़ सहित 75 स्थानों के हितग्राही वर्चुअल रूप से जुड़े हुए हैं। यह योजना बच्चों के वित्तीय भविष्य को सुरक्षित करने के लिए प्राण कार्ड और ऑनलाइन सदस्यता प्लेटफॉर्म की सुविधा प्रदान करेगी। यह योजना भारत की भावी पीढ़ियों को वित्तीय रूप से सुरक्षित और स्वतंत्र बनाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। एनपीएस वात्सल्य माता पिता को पेंशन खातों में निवेश करके अपने बच्चों के भविष्य के लिए बचत करने की अनुमति देगा। इस योजना में लचीला योगदान और निवेश का विकल्प है, जिसमें माता-पिता अपने बच्चों के नाम पर सालाना एक हजार रुपए का निवेश कर सकते हैं। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से लोग एनपीएस वात्सल्य योजना की सदस्यता ले सकेंगे। इसके साथ ही योजना विवरणिका जारी की जाएगी और नए नाबालिग ग्राहकों को स्थायी सेवानिवृत्ति खाता संख्या वितरित किया जाएगा। यह पहल बच्चों के वित्तीय भविष्य को सुरक्षित करने के उद्देश्य से शुरू की गई है। खबरों का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। अब लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।
तुझे तगड़ा इंसेंटिव मिला है। क्या प्लान है?
सोच रहा हूँ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट करूँ।
बिल्कुल सही सोच रहे हैं आप। अब गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट करना आसान हो गया है।
पर कैसे?
आरबीआई रिटेल डायरेक्ट स्कीम में बिना ब्रोकर के आप इन्वेस्ट कर सकते हैं और आपको आपकी पूंजी पर मिलेंगे रिटर्न्स। आरबीआई पोर्टल पर जाइए, मुफ्त में अकाउंट खोलिए और अपने बैंक खाते से सीधे पैसे इन्वेस्ट कीजिए। सुरक्षित, आसान।
रिटायरमेंट के बाद मैं भी यही इन्वेस्ट करूँगा।
बहुत सही कह रहे हैं आप। आरबीआई कहता है,
जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
हम्म।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। केंद्रीय इस्पात और भारी उद्योग मंत्री एच डी कुमार स्वामी अपने छत्तीसगढ़ प्रवास के दौरान रायपुर पहुंचे, जहां उन्होंने मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय से उनके निवास में सौजन्य मुलाकात की। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने केंद्रीय मंत्री का अपने निवास में स्वागत किया और उन्हें स्मृति चिन्ह भेंट किया। केंद्रीय मंत्री के साथ अनौपचारिक चर्चा के दौरान मुख्यमंत्री ने सेल और एनएमडीसी का प्रोडक्शन बढ़ाने, दोनों उपक्रमों और राज्य सरकार के बीच और बेहतर समन्वय से विभिन्न विषयों पर बातचीत की। मुख्यमंत्री ने कहा कि दोनों उपक्रमों सेल और एनएमडीसी को सीएसआर मद के कार्यों को और अधिक गति देने की आवश्यकता है। मुख्यमंत्री ने केंद्रीय मंत्री से आग्रह किया कि नगरनार अंचल में स्थानीय युवाओं के कौशल उन्नयन के लिए अधिक कार्य किए जाएं ताकि युवाओं को रोजगार के अच्छे अवसर मिल सकें। भेंटवार्ता के दौरान सेल के चेयरमैन अमरेंदु प्रकाश और एनएमडीसी के सीएमडी अमिताभ मुखर्जी सहित अन्य वरिष्ठ अधिकारी मौजूद थे। गौरतलब है कि छत्तीसगढ़ के दो दिवसीय दौरे पर आए केंद्रीय मंत्री श्री कुमार स्वामी बस्तर के नगरनार स्टील प्लांट और भिलाई स्टील प्लांट का निरीक्षण करने के बाद राजधानी रायपुर पहुंचे थे। आकांक्षी जिला कोरबा में राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड द्वारा जल ग्रहण विकास योजना किसानों के लिए वरदान साबित हो रही है। कोरबा जिला के सूखा प्रभावित क्षेत्रों को चिन्हांकित कर नाबार्ड द्वारा उक्त क्षेत्रों में जल संरक्षण की दिशा में विशेष अभियान चलाया जा रहा है। नाबार्ड के जिला विकास प्रबंधक संजीव कुमार प्रधान ने बताया कि करतला विकास खंड के ग्राम पुरैना, खरहरी और बिरतराई में जल ग्रहण विकास योजना के तहत जल संरक्षण की दिशा में काम किए गए हैं। यहाँ ग्रामीणों की सहभागिता से चेक डैम और कंटूर बंडिंग के साथ ही फार्म बंडिंग का कार्य भी किया गया है।
नाबार्ड के द्वारा हम लोग जो है सूखा प्रभावित एरिया में जल ग्रहण विकास योजना का प्रोजेक्ट का संचालन कर रहे हैं। और ये सब परियोजना का जो खूबी है, ये इसमें क्या ग्रामीणों की भागीदारी के साथ इस प्रोजेक्ट का हम कार्यान्वयन कर रहे हैं। तो कोरबा जिला का जो करतला विकास खंड है, उस एरिया में हम हमारा ये दो का प्रोजेक्ट अभी चल रहा है, एक पुरेना खरहरी गांव में और एक बीरतराई में। ये करतला ब्लॉक में आता है।
वहीं नाबार्ड के जल ग्रहण विकास योजना से लाभान्वित ग्रामीणों ने बताया कि पहले गर्मी के दिनों में तालाब का पानी सूखने के साथ ही कुआं का जल स्तर काफी नीचे गिर जाता था, लेकिन अब गांव में भूजल स्तर ठीक हो गया है।
नाबार्ड के माध्यम से बनाया गया है और ये चेक डैम है।
क्या है ये? हम्म।
ये चेक डैम बनने से यहाँ निजी ज़मीन हो, ये निजी ज़मीन में जो खेती है उनको यहाँ सिंचाई हो सकता है।
हम्म। पहले क्या समस्या था?
पहले समस्या था, यहाँ ऐसा नहीं था। ये चेक डैम बनने से पानी यहाँ रुक रहा है और इसका लाभ मिलेगा किसानों को। अब पहले ऐसा नहीं था।
पहले हम प्रत्येक माह कुआं का मेजरमेंट लेते हैं सर, तो कुआं अप्रैल जून जुलाई में सूख जाता था। अभी दो साल जब काम चला है ना, तो कुआं का स्तर जून जुलाई में भी मतलब बरकरार रहता है सही।
इसको बनाने से क्या फायदा होता है?
इसमें बनाने से पानी का रुकाव रुकता है सर, तो नीचे रिस्क कर नीचे जो खलिहान है, खेत है, वहाँ तक पहुँचता है पानी।
राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड द्वारा प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के साथ ही बारिश का पानी और मृदा संरक्षण के लिए भी विभिन्न कार्य कराए जा रहे हैं। कांकेर से महज तीन किलोमीटर दूर ग्राम डुमाली की पहाड़ियों पर एक साथ पांच तेंदुए नजर आए हैं। सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुआ है जिसमें ये तेंदुए पत्थरों के ऊपर बैठे हुए हैं। वीडियो वायरल होने के बाद एक ओर जहां आसपास के ग्रामीण क्षेत्रों में दहशत का माहौल है, वहीं सतर्कता बरतते हुए वन विभाग की टीम भी मौके पर पहुंचकर तेंदुओं की गतिविधियों पर नजर रखने की कोशिश कर रही है। राज्य के अलग अलग हिस्सों में आकर्षक झांकियां निकालकर भगवान श्री गणेश की मूर्तियों को विसर्जित करने का सिलसिला शुरू हो गया है। इसी कड़ी में राजनांदगांव शहर में बीती रात एक से बढ़कर एक झांकियां निकाली गई। इन झांकियों को देखने के लिए सड़कों पर जन सैलाब उमड़ पड़ा। इन झांकियों में एक ओर जहां छत्तीसगढ़ की संस्कृति की झलक देखने को मिली, वहीं पौराणिक कथाओं पर आधारित झांकियों ने भी लोगों को आकर्षित किया। बड़े बड़े आर्च में जगमग करती लाइटों के बीच इन झांकियों में रामलला, मत्स्य अवतार, शिव बारात, श्याम खाटू, कृष्ण लीला, हनुमान लीला सहित कई पौराणिक कथाएं प्रदर्शित की गई।
जिला कलेक्टर संजय अग्रवाल ने बताया कि आयोजन समितियों ने झांकियों में विविधता को प्रमुखता दी है।
है यहाँ की गणेश की झांकी। और जैसा आज हम सब लोग देख पा रहे हैं कि बहुत ही सुंदर झांकियाँ यहाँ पे आ चुकी हैं और धीरे धीरे करके सारे अपने अपने स्थान से प्रस्थान करके एक एक करके जाएँगी।
यार अलग अलग ही हो।
और दर्शकों का भी आप लोग देख रहे हैं कि हुजूम यहाँ पे आने लगा है और लगभग ये होल नाइट ये झांकियाँ यहाँ पे चलती हैं। और इस बार विशेष रूप से जो है राजनांदगांव की सभी झांकी मंडलियों ने डिसाइड किया था कि हम लोग बहुत ही, जैसे संस्कार धानी राजनांदगांव का नाम है, तो संस्कार धानी के नाम के अनुरूप हम लोग बहुत ही अच्छी प्रस्तुति इस बार हम लोग देंगे और वो आज नज़ारा दिख भी रहा है।
वहीं विसर्जन झांकी के दौरान शांति व्यवस्था कायम रखने के लिए पुलिस विभाग ने सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए थे और 700 से अधिक पुलिस बल तैनात किए गए थे। पुलिस अधीक्षक मोहित गर्ग ने बताया कि असामाजिक तत्वों पर ड्रोन कैमरों से निगरानी की व्यवस्था की गई है।
सात सौ से ज़्यादा का बल हम लोगों ने लगाया है। पिछली बार से काफ़ी ज़्यादा बल इस बार हम लोगों ने लगाया ताकि किसी भी तरह से पब्लिक को कहीं पर असुविधा ना हो। पहले से ही पूरे रूट प्लान्स पब्लिश कर दिए गए थे। जो चौक चौराहे हैं जो रूट के अंदर नहीं आते हैं उन्हें डाइवर्ट कर दिया गया है, बंद कर दिया गया है। सभी जगह पे फोर्सेस लगाई गई हैं। सौ से अधिक अधिकारी इस पूरी व्यवस्था में हैं जो पूरी व्यवस्था को देख रहे हैं।
हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी राजनांदगांव नगर निगम की ओर से उत्कृष्ट झांकियों को पुरस्कृत किया गया। इसी के साथ यह समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।